दोस्तों, अगर आप railway exam NTPC plus group D exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये स्पेशल बुक ये आपके लिए है। और स्पेशल क्यों है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। इसमें फुल सिलेबस वाइज जो है कंटेंट पूरा कवर किया गया है। इसमें 4000 प्लस क्वेश्चन आंसर आपको मिलते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन मिलेंगे, साथ में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे। इसमें सॉल्यूशन के साथ दिया गया, ट्रिक के साथ। सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसमें आपको फ्री मॉक टेस्ट दिया गया, ट्वेंटी से टेस्ट इसमें दिया गया है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी पिछले वर्षों में जो पूछे गए Railway एग्जाम में, वो भी इसमें शामिल किया गया है। और दोस्तों, इसमें खास ये है कि मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ की बुक है। ये ऑफर चल रहा है कुछ दिनों के लिए। आप हमारे सब्सक्राइबर हैं, Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए बुक वैसे सिक्सटी रुपीज़ की थी, लेकिन आपके लिए थर्टी फाइव रुपीज़ की है। थर्टी फाइव रुपीज़ में इतना अच्छा कंटेंट दोस्तों आपको कोई प्रोवाइड नहीं करेगा, इसलिए आप इस बुक को ज़रूर परचेज़ कर लें। परचेज़ कैसे करेंगे, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज़ कर सकते हैं। और ये बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगी, तो आपको जो भी लैंग्वेज रहे वो आप देख सकते हैं। हिंदी प्लस इंग्लिश में काफ़ी अच्छी बुक है, कम प्राइस में आपको इतना अच्छा कंटेंट मिल रहा है, आप ज़रूर परचेज कर लें। किसी तरह क्वेरी है आपको तो उस, आपको इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर भी मिल जाएगा, उस नंबर पे भी आप कॉल करके क्वेरीज को अपना पूछ सकते हैं, ठीक है। Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए Railway एग्जाम से related general knowledge, general awareness के मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो आपके आगामी एग्जाम्स होने वाले NTPC Group D, उसके अलावा SSC एग्जाम, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा ये General awareness क्वेश्चंस। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें और इसमें आप मॉक टेस्ट की तरह प्रैक्टिस सॉल्व कर सकते हैं हमारे साथ, और लास्ट में अपना आंसर भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी एग्जाम से रिलेटेड वीडियोज़ मिलता रहे। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन हमारा पूछ रहा है, बाल संरक्षण पर राष्ट्रीय परामर्श सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? दोस्तों, आपको बताना कि बाल संरक्षण पर राष्ट्रीय परामर्श सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है। current affairs क्वेश्चन ये Railway एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो मैं आपको इसका करेक्ट आंसर बता देता हूँ। ऑप्शन भी नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। कहाँ पे? नई दिल्ली में आयोजित किया, ठीक है। पहला नेशनल कंसल्टेशन चाइल्ड प्रोटेक्शन जो है दो हज़ार उन्नीस में आयोजित किया गया न्यू दिल्ली में, ठीक है। और ये किसकी जो है चेयरमैनशिप पर आयोजित किया गया था? तो ministry of women and child development पर, महिला और बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत आयोजित किया गया था, ठीक है। बाल संरक्षण पर राष्ट्रीय परामर्श सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? न्यू दिल्ली में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। वेनेजुएला के राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? तो दोस्तों इसका आंसर आपको बताना है, दूसरे कार्यकाल के लिए वेनेजुएला के राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? General awareness का महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी, निकोलस मादुरो, ठीक है। निकोलस मादुरो जो है दूसरे कार्यकाल के लिए दूसरी बार ये इन्होंने वेनेजुएला के राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने शपथ ले ली है, ठीक है। तो ये याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन थर्ड है हमारा, एमसी मैरी कॉम ने कितने किलोग्राम भार वर्ग में अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की नवीनतम विश्व रैंकिंग में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो आपको बताना है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 48 किलोग्राम, ठीक है, 48 किलोग्राम में। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, भारतीय पुरुष हॉकी हॉकी कोच के पद से किसे हटाया गया है? तो अभी हाल में जो है भारतीय पुरुष हॉकी कोच के पद से हटा दिया गया है हरेंद्र सिंह को, ऑप्शन डी, ठीक है, Harendra Singh, Indian men's hockey coach Harendra Singh को जो है हटा दिया गया है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारा, मंत्रिमंडल ने जम्मू कश्मीर और किस राज्य में तीन नए एम्स को स्थापना को मंजूरी दे दी है? तो जम्मू कश्मीर के अलावा गुजरात में आपको बता दें दोस्तों कि ये जो है विजयनगर, जम्मू और अवंतीपुर और पुलवामा, इसके अलावा राजकोट गुजरात में तीन नए एम्स को मंजूरी दे दी गई, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, किसे 2020 टोक्यो ओलंपिक के लिए सेफ डे मिशन के का नाम दिया गया है? तो ये दिया गया है बीरेंद्र प्रसाद वैश्य को, ठीक है। ये इंडियन वेट लिफ्टिंग फेडरेशन के प्रेसिडेंट हैं बीरेंद्र प्रसाद वैश्य। इनको जो है 2020 में जो होगा समर ओलंपिक, कहाँ पे होगा ये भी याद रखेंगे, टोक्यो जापान में होगा। कहाँ पे? टोक्यो जापान में होगा 2020 का ओलंपिक। तो इसके जो सेफ डे मिशन के रूप में नाम दिया गया बीरेंद्र प्रसाद वैश्य को। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हेनली पासपोर्ट इंडेक्स के अनुसार सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट सूची में भारत कौन से स्थान पर है? तो हेनली पासपोर्ट इंडेक्स के अनुसार दोस्तों सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट सूची में भारत है 79 नंबर पर, ठीक है, 79 नंबर पर। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि जो है लास्ट ईयर था 81 नंबर पर 2018 में, इक्यासवें नंबर पर, लेकिन दो छलांग के साथ जो, जो अब 2019 में 79 नंबर पर आ गया है, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। क्वेश्चन सेवेंथ है, दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संगठन आसियान की स्थापना 8 अगस्त 1967 में हुई थी। यहाँ पे 68 गलत टाइप हो गया है, 8 अगस्त 1967 में हुई थी, ठीक है। और इसका जो है कहाँ पे हुई थी ये? तो बैंकॉक में हुई थी, ठीक है, बैंकॉक में हुई थी association of South East Asian Nations, ठीक है, ए एस ई ए एन, इसका फुल फॉर्म याद रखेंगे, एग्जाम में पूछा आता है, association of South East Asian Nations. थोड़ा सा इसके बारे में आपको बता दें कि इसकी स्थापना जो याद रखेंगे आप 8 अगस्त 1967 में हुई थी, ठीक है, आसियान। और आपको बता दें कि वर्तमान में जो इसका हेडक्वार्टर है वो जकार्ता में है, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे जकार्ता में, लेकिन जब स्थापना हुई थी उस टाइम पे बैंकॉक में था। चलिए इसमें 10 स्टेट हैं, 10 जो है कंट्रीज़ हैं membership, Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। और दो ऑब्जर्वर्स कंट्रीज़ हैं, पापुआ न्यू गिनी और तिमोर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अरुणाचल प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल कौन है, वर्तमान गवर्नर कौन है? तो अरुणाचल प्रदेश के वर्तमान गवर्नर हैं वी डी मिश्रा, ठीक है, वी डी मिश्रा जो है वर्तमान में अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर हैं, याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ लिया जाता है ऐसा।
नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, भारत का सबसे लंबा 300 metre single lane steel cable suspension bridge का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? अरुणाचल प्रदेश में किया गया है ये, ठीक है। भारत का सबसे लंबा 300 मीटर सिंगल लेन है ये, स्टील केबल सस्पेंशन ब्रिज का उद्घाटन किया गया था, ठीक है, चीफ मिनिस्टर पेमा खांडू द्वारा। यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू। फिर हमारा अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी का नाम क्या है? तो आप सबको पता होगा अबू धाबी, ऑप्शन बी, ठीक है। संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी का नाम क्या है? यूएई की capital Abu Dhabi. Next question है हमारा, संयुक्त राष्ट्र के खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर आपको पता है तो आप जरूर बताएं। रोम में स्थित है। कहाँ पे? रोम में, ठीक है। देखिए दोस्तों, प्रतिवर्ष जो विश्व मृदा दिवस 5 दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। और इसका जो हेडक्वार्टर है संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ पे है? रोम में। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसरो की स्थापना कब हुई थी? ISRO, Indian Space Research Organisation, Indian Space Research Organisation की स्थापना कब हुई थी आपको बताना है। 1969 में, ठीक है। 15 अगस्त 1969 में इसरो की स्थापना हुई थी। इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पे, ये भी पूछा जा सकता है आपसे। बेंगलुरु कर्नाटका में है, ठीक है, बेंगलुरु कर्नाटका में है। वर्तमान में इसके चेयरमैन कौन है इसरो के? तो ये भी आपको याद रखना है, डॉक्टर के सिवान। डॉक्टर के सिवान जो है वर्तमान में इसरो के चेयरमैन है। स्थापना कब हुई थी? 15 अगस्त 1969 में और हेडक्वार्टर है बेंगलुरु कर्नाटका में। अगला क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट सिंपल क्वेश्चन है, गौतम गंभीर एक पूर्व भारतीय क्या है? तो क्रिकेटर है, आप सबको पता ही है। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार में सड़क परिवहन, राजमार्ग, नौवहन और जल संसाधन, नदी विकास और गंगा कायाकल्प के वर्तमान मंत्री कौन है? नितिन गडकरी जी। कौन है? नितिन गडकरी जी हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है दोस्तों, भारतीय नौसेना का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? दोस्तों मैं आपको बता दूं, भारतीय नौसेना का और तीनों सेनाओं का, तीनों सेनाओं का जल, थल और नौसेना का, तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति भारत के राष्ट्रपति होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय रेल संग्रहालय कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय रेल संग्रहालय Railway एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, न्यू दिल्ली में स्थित है, ठीक है। राष्ट्रीय रेल संग्रहालय, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1 फरवरी 1977 में हुई थी, ठीक है। National rail museum New Delhi में। अगला क्वेश्चन है, स्वप्ना बर्मन एक भारतीय हेप्टाथलीट हैं, वह किस राज्य से संबंधित है? पश्चिम बंगाल, ठीक है, पश्चिम बंगाल की हैं, हेप्टाथलीट हैं।
अगला क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है, आगरा किस नदी के तट पर स्थित है? आगरा, आपको बताना है आगरा किस नदी के तट पर स्थित है? यमुना नदी के तट पर, ठीक है, ऑप्शन डी। अगला question, space exploration technology corporation space X के रूप में व्यवसाय कर रहा है। स्पेस एक्स कहाँ स्थित है? यूएसए में स्थित है। कहाँ पे? यूएसए में, ठीक है। तो ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चंस। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें। यदि इसी तरह की आप चाहते हैं कि NTPC और Group D से रिलेटेड मैं डेली आपके लिए ऐसी कोई सॉल्व कराऊँ तो अपना कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर बताएं। अपना वीडियो प्लीज़ लाइक करें, शेयर कर दें सभी दोस्तों के साथ। चैनल को Subscribe नहीं किया तो इसी तरह के Railway एग्जाम की तैयारी के लिए चैनल को Subscribe जरूर कर लें। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखें अपना, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, ऑल द बेस्ट। जय हिंद, जय भारत।